तहसील हेडक्वार्टर बनी कांग्रेस की तरफ से यहाँ धूम ढोल धमाका जारी है। पूछेंगे कि क्या उत्साह अचानक आ गया है सब डिवीज़न बनी के अंदर और हमारे साथ सीनियर कांग्रेस लीडर है यहाँ से। सर, क्यों आज ने लंबे अरसे के बाद उत्साह आए है और ऐसी एक्साइटमेंट है जो थमने का नाम नहीं ले रही है अक्रॉस जम्मू कश्मीर?
हम अब कांग्रेस पार्टी एआईसीसी की हाई कमांड का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि उन्होंने हमें एक बहुत अच्छा आदमी चौधरी Lal Singh वो कैंडिडेट दिया है और वो कैंडिडेट पहले भी दो बार मेंबर पार्लियामेंट रह चुका है और इस बार तीसरी बार भी उसी को मैंडेट मिला है। तो हम इस अज़म के साथ आगे बढ़े हैं कि हम जितेंद्र सिंह को हराएंगे, इस bjp को हरा के दिखाएंगे हम, क्योंकि हमें मजबूत लीडर मिला है।
किस तरह आप सक्षम है हराने के लिए, क्योंकि government in power, EVM, law enforcing agencies, ED, income tax, जितने भी आला स्तर की एजेंसीज का साथ है और एक सिंगल हैंडेडली आप कैसे हरा पाएंगे?
ये bjp की सरकार जो है ये कपट से काम ले रही है। ये जितने भी अपोजिशन लीडर हैं उनको हरास करने के लिए कभी ईडी का, कभी सीआईबी का, कभी इनकम टैक्स का, इनका सहारा लेते हैं और अपोजिशन लीडरों को दबाने की कोशिश करते हैं। पिछले कल का ही वाकया है कि सीएम दिल्ली अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करके अंदर दे दिया। ये इनका काम है कि जो अपोजिशन है उसको बिल्कुल निस्फो नाबूद कर दिया जाए। जो कांग्रेस का वर्कर जो ग्राउंड लेवल पे बैठे वो कभी बर्दाश्त नहीं करेगा और इस मोदी सरकार को गिरा के दिखाएगा। वो
ईवीएम का एक बहुत बड़ा चैलेंज है, चुनौती है। ये तो सब लोग पब्लिक ओपिनियन भी यही है, एग्जिट पोल भी यही है कि जनता दुखी है अक्रॉस इंडिया। और जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें, यहाँ स्टेट के हिस्से किए हैं, द एंड जब रिजल्ट निकलता है तो पब्लिक ओपिनियन के अगेंस्ट निकलता है और ईवीएम का बहुत बड़ा चैलेंज है, आप कैसे उसको ओवरटेक करेंगे?
ईवीएम के हमारा जो अब जाएगा, ये वर्कर जो जाएगा हमारा, हमारा रिप्रेजेंटेटिव होगा, हमारे एजेंट होंगे, वो जाएंगे, वो पूरी तरह से सावधान रहेंगे कि किसी तरीके से भी ईवीएम के साथ छेड़छाड़ ना हो।
क्या आप मांग करेंगे कि वहाँ सीसीटीवी इंस्टॉल किए जाएं और जो वर्कर्स हैं आप उन पेटियों के ऊपर ही सो जाएं जब तक रिजल्ट ना निकले?
जब तक रिजल्ट नहीं निकलेगा ऐसा ही करेंगे हम। हम जिस जगह ये कठुआ में जिस जगह जिस बिल्डिंग को अलाट किया जाएगा, यहाँ ये ईवीएम रखी जाएंगी, वहाँ पे हमारे वर्कर जो हो दिन रात पहरा देंगे।
लीडर आने हैं उनका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि चौधरी Lal Singh को उन्होंने ये मैंडेट दिया है। चौधरी Lal Singh जी जो है वो एक बहुत ही, अ, मंझे हुए एक सियासतदान है। तो इस खुशी में मैंने उनके स्वागत के लिए एक कविता लिखी है। तो कविता के बोल इस तरह से हैं। ऐसे Lal Singh नेता महान है, लाल बहादुर लाल जोहार लाल जैसे Lal Singh नेता महान है। इयो साढ़ी डोगरे रियासत दी आन बान ते शान है। कितनी ले कोई अग्नि परीक्षा, इंदे उप्पर सच्चे रब ते वैष्णो माता दा वरदान है। अज्ज देसै च जेह्ड़े मजहबी झगड़े छिड़े दे न, ओह् भाजपा दी नफरती नीतियें दा ही परिणाम ऐ। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोला पैह्लें असी सारे इक इंसान ऐ। मंदर मस्जिद गुरुद्वारे भावें अलग अलग न, पर सारेआं दा इक्को भगवान ऐ। साढ़ा रीति रिवाज कल्चर ते इक्को साढ़ा सारेआं दा भगवान ऐ। कश्मीरी प्हाड़ी ते डोगरी इक तो इक मिट्ठी साढ़ी जुबान ऐ। डोगरा फौज बड़ी गै मशहूर ते बड़ा देश भगत डोगरा जवान ऐ। थर थर कंबदा चीन बांग्लादेश ते पाकिस्तान ऐ। 2024 दे चुनाव च कांग्रेस दी गारंटी बड़ी पक्की ते असरदार ऐ। नारी शक्ति किसान गरीब बेरोजगार की दित्ते दे तोहफे इक तो इक बड्डा उपहार ऐ। हून राहुल गांधी दे नमें भारत दे सपने गी करना असें साकार ऐ। जगह जगह मुहब्बत दियां दुकानां खुली गेइयां न ते सुन्ना पेई गेआ नफरत दा बाजार ऐ। हून सारें मिलियै चौधरी साहब गी जिताना, जिताइयै दिल्ली भेजना और बदली देनी एह् पुरानी सरकार ऐ।
हमारे साथ राधा पंडित जी भी हैं जो बड़े स्टेटमेंट जारी करते हैं।
bjp के एमएलए साहब, एमपी साहब जो थे वो दो बार जहाँ से मोदी जी के नाम पे जीते, जिन्होंने एक रुपए का काम हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर नहीं करवाया। ठीक है, हमारे चौधरी Lal Singh जी हैं, उन्होंने बनी के अंदर हॉस्पिटल दिया, एक्सरे मशीनें दी, अल्ट्रासाउंड की मशीनें दी। जब हमारे यहाँ एमपी साहब आए थे तो हमने उनको कहा था जितेंद्र सिंह को कि जम्मू बहुत दूर है, हमारे लिए यहाँ पे एयर एम्बुलेंस चाहिए, यहाँ पे डॉक्टर नहीं है, एक्सरे करवाना पड़ता, कोई भी अल्ट्रासाउंड कराना पड़ता है तो हमारा डॉक्टर नहीं है। उन्होंने हमारी बात को सुना नहीं। जहाँ के जम्मू के लोगों के नौजवानों का रोजगार उनके हाथ था, वो एक पीएम की कुर्सी के साथ, मोदी जी के कुर्सी के साथ कुर्सी लगा के बैठते हैं। यहाँ 500 एमपी होते हैं, वहाँ पे वो जाके हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठते, मगर उसने डिस्ट्रिक्ट कठुए की बात नहीं की, उधमपुर की नहीं की, डोडे की नहीं की। बड़े अफसोस की बात है, पहले देश के प्रधानमंत्री कौन बनाते थे? एमपी जीते थे तो प्रधानमंत्री बनते थे। अब प्रधानमंत्री जी भाषण कर रहे हैं और इन एमपीओ को जिता रहे हैं जिन्होंने कोई भी काम नहीं किया। एक एमएलए बनता है, उसका क्या काम होता है कि अपनी तहसील के अंदर काम पे नजरसानी की जाए। एमपी पे क्या होता है, डिस्ट्रिक्टों पे की जाए। सरपंच का क्या होता है, पंचायत पे की जाए, और वार्ड मेंबर का क्या होता है, अपने वार्ड के काम किए जाएं। तो इसलिए इस जितेंद्र सिंह से ये जम्मू कश्मीर के लोग, जम्मू के लोग बहुत दुखी हैं, जिसने आज तक हमें, हमने एयर एम्बुलेंस मांगी, 500 की 300 किलोमीटर है जहाँ से जम्मू, एयर एम्बुलेंस की डिमांड की, वो नहीं मिला। यहाँ डॉक्टर नहीं है, यहाँ जो भी सेंटर की स्कीमें आती हैं कहते हैं हमने किया हो, तो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ही देश को चला रहे हैं, मगर इनका क्या फ़ायदा, इन्होंने क्या किया आज तक। Lal Singh की सपोर्ट करेंगे क्योंकि वो क्या है कि छोटे से लेके बड़े तक फ़ोन उठाते हैं और हर इंसान का काम करने के लिए दिन रात तैयार होते हैं।
स्टेट हमारी स्टेट वापस आनी चाहिए।
पे तो चौधरी Lal Singh है, वो तो आनी चाहिए, मगर मैं जहाँ पे चौधरी Lal Singh
देख रहा है जैसे यूथ जो है वो परेशान, यूथ नेता कांग्रेस ज्वाइन किए, क्या कहेंगे इस इलेक्शन के लिए?
सबसे पहले तो मैं अपनी पार्टी का हाई कमांड का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने हमें इस किस्म का नेता दिया, एक होनहार और 30 साल तक जीते रहे, जीतने वाले और मेहनती नेता दिया, जो कि हमारे गांव-गांव में पैदल गए हैं, यहाँ पे ढ- ढग्गर में ये पैदल गए हैं, डंडी घुटू में, रोलका दोलका, भंडार, संधी, फतेहपुर, हर गांव में ये पैदल गए और बखूबी एक एक इंसान को ये बाई नेम जानते हैं।
दिग्गज नेता जो पार्टी इन पावर हैं वो कहते हैं कि असां जम्मू दी गल चुकनी, जम्मू दी पिट्ठ नहीं लगन देनी, जम्मू दे डोगरें दी गल करनी। क्या ये वही नेता आपको मिल गए हैं जो जम्मू की आवाज़ बनेंगे?
वही हमें ये हमारी ये खुशकिस्मती है कि पार्टी ने हमें इस किस्म का नेता दिया जो हमारी बात करते हैं और करेंगे भी ये, हमें इन पे पूरा फ़क्र है।
यूथ के लिए जॉब्स आएंगी?
यूथ के लिए अगर ये जीतेंगे तो जॉब्स आएंगी, अगर ये इनकी हम अगर सपोर्ट नहीं करेंगे तो जॉब जैसे हम भुगत रहे हैं, आज हमारी ज़मीनें छीनी जा रही हैं, हमारी नौकरियां छीनी गई, हमारे सारे हक छीने गए, हमारा जो स्टेट्स का दर्जा था वो छीना गया। इस तरह से हम आस्ता आस्ता हम लोगों को ये मिट्टी के साथ मिला देंगे।